VaticanCity इटली के शहर रोम से घिरा हुआ एक आज़ाद मुल्क है और ये देश लगभग चारों तरफ से दीवारों से घिरा हुआ है, जिसका कुल रकबा 44 हेक्टेयर है, जो चौड़ाई और लंबाई के हिसाब से कुल आधा किलोमीटर है। और ये दुनिया की आबादी और रकबे के हिसाब से सबसे छोटा देश है, जिसकी आबादी कुल 1000 लोग हैं। अगर बात करें इस देश की भाषाओं की, तो इस देश में तीन जबानें बोली जाती हैं, फ्रांसीसी, इटालियन और लाटिन, और ये तीनों ही इस देश की सरकारी जबानें हैं। अगर बात करें इस देश की करेंसी की, तो इस देश की करेंसी है यूरो और इस देश का फोन कोड है प्लस उनतालीस या प्लस तीन सौ सत्तानवे। दोस्तों, अगर बात करें इस देश की इनकम की, तो इस देश का इनकम का जरिया है टूरिस्ट और सियाहत। यहाँ पर हर साल करोड़ों लोग घूमने जाते हैं और खासकर ईसाई लोग, क्योंकि उनके लिए ये एक मुकद्दस जगह है। इस देश की आमदनी का दूसरा जरिया है तोहफे, मतलब गिफ्ट्स और दान वगैरह, जो ईसाई मजहब के मानने वाले इस VaticanCity को देते हैं, जिससे वहां के सारे काम चलते हैं। गाइज, आपको बताते चलें कि इस देश में कोई एयरपोर्ट नहीं है। ये एयरपोर्ट के मामले में पूरी तरह से इटली पर निर्भर है, लेकिन इसका खुद का बैंक, हॉस्पिटल और करेंसी भी खुद की है और इस देश की खुद की फुटबॉल टीम भी है। यहाँ शराब पीने पर कोई रोक टोक नहीं है, यहाँ पर आप पूरी तरह से खुलकर शराब पी सकते हैं। दोस्तों, आपको बताते चलें कि कोई भी इंसान इस देश का परमानेंटली शहरी नहीं है, मतलब आप जब तक वहां पर किसी गिरजाघर में काम करते हैं तो आप वहां के नागरिक हैं, उसके बाद VaticanCity आपसे वहां की नागरिकता वापस ले लेती है। दोस्तों, VaticanCity को 1929 में बसाया गया था और यहाँ पर रियासत का सरबराह पापाए रोम होता है और यहाँ पर पापाए रोम का महल भी है और यहाँ पर रोमी क्रिया पापायत भी पाई जाती है। VaticanCity को बगैर किसी झिझक के आप कैथोलिक ईसाइयों की मजहबी या ईसाइयत की राजधानी कह सकते हैं, क्योंकि पूरी दुनिया में जहां जहां भी ईसाई मजहब के लोग हैं उन सब की देखरेख यहां से होती है। गाइज, आपको बताते चलें कि यहाँ पर एक भी मुसलमान नहीं है, ना ही कोई मस्जिद है, लेकिन यहाँ पर मुसलमान का नमाज पढ़ना या अजान देने पर पाबंदी नहीं है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।